वेल्कम बेक टो मैं चैनल आप सबका मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है तो शाम के सवाचार बत चुके हैं अभी-भी जस्ट मैं सोकर उठी हूँ और मैंने अपना केस वाश किया और बिंदी पहले से लगी हुई थी मैंने हटाई हुई थी तो बस इतना ही मैंने किया और हर्ष्यो जो ओर है हुई वो फोर तक के लियुक और मैं इसके लिए मेरे दोर लेने जा रही हुई उसके बाद मने उसे उठाओंगी्ड के पर रूटाया नहीं हसंchtयू मैं 2-5 कि जा ड़ी थी मैं सूजातीू दोर इससे नमा सब्सक्तर उड़ से थी मैं कहता हुई हम अब कर गर बिदा में लहें गप्रकी फीजे कशए दीर होते हैं इनके लिए थीजे खाना भी बनाना होता है टो शके बाद में मैं को शोना होता है क्यों मेरी अब हो पर निया करके मां बस अब अठानी एक मन्त हुआ है मतलब कि मैंने तीन मन्त से स्टार्ट कर दी ती लेकिन अभी प्रॉपर्ली मैंने डेली बेसिस पर एक मन्त से स्टार्ट की तो आयोप आप लोगों को मेरी वीडियो जो है वो पसंद आरहे होंगे वहलागी मेरा एक बीडियो तो इतना ज्यादा चल गया और अगर बागी के वीडियो तो मेरे है टीक है, मैंने सोचा कि अभी कौन साम में जीने सोके हूं अगर मेरा सदन्ली अच्छे चलन लगा है तो मैं कुछ सीख भी नहीं पाऊंगी मैंने यह सुचा कि अगर मुझे कुछ सीखना है तो मैं एकदम से मुझे सक्सेज ना मिले तो ही सही है और वैसे भी जो मीडिया है उसमें फॉन गोन के मामले में मैं थोड़ा ऐसे हूँ टपफरी हूँ तो मैंने सूचा अगर मैं अगर डारेक्टी सक्सेज पा लेती कि मेरे डारेक्टी इतने दख्जार भी हो जाते है या कुछ भी तो मुझे इतना ज्यादा नोलेज भी नहीं मिलता यूटूब के बारे में अब मैं धीरे धीरे अगर एक एक सिड़ी चड़ रहे हूँ तो मुझे नोलेज भी बहुँ जादा मिल रही है तो कुम कहाता न की कि वह बहुँ जादा अन-सक्सियस हुए थे तो उनकी मोटिवेशल स्पीच को मैं हमेशा देखती हूँ उसमें उनने कहाता की वह बहुँ जादा ऐसाफल हूएते थे पहले उसके बार में तो जो वह उसके वह सफल को हुए थे तो में उस टाइम में बाद को सीखा था उसके बाद में बो सफल हुए घर तो जब वक युष्द हो रहे थे तो यू एसे ने रिक्लीम के लאני प्रोल शठी ह gospel हर हे थी तो आप जब मेरा थी तो इसके लिए जरूरी है कि मैं पहले अचानक से सब बलता ना मिले थोड़ी थोड़ी मिले तो बस यही था अब मैं जाकर कि आशी के लिए दूर ले आती हूं और उसके बाद में मैं आप लोगों से बात करती हूं आप देख सकते हो कि वो सो रहा है मैं इसका दूर ले आई हूं तो चलिए अब मैं इसे उठा देती हूं तो यह है हर्षिद बाबू कुछ कहना चाहोगे विडियों में बस इनको सोना है और यह सोने का नाटक कर रहे हो कि आपजसकु कुछ खीग झाल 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 कर दो जो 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 कि समझे सकतर। झाल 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 जो शाम के जाडू लगा ली है जड़का आपने देखा और हाशु की स्टेड़ी जो है वो सिफ शाम के टाइम में एक घंटा ही पड़ता है 5-6 बजे बस और फिर खेलने के लिए चला जाता है जैसा कि आपने देखा और अच्छली वो पांच बज़े तक अपना होमग कंप्लीट कर लेता है और 5-6 बज़े तक मैं उसे होमग के अलाव और मैं टूशन की जबे हम पड़ाती हम उसको मैं ने का कि 5-6 बज़े तक मैं उसकी मम्मी नही हूँ मैं उसकी टूशन वाली मेम हूँ तो इस तरीके से हम पढ़ता हूँ और मैंने उसको भी यही सिखाया है कि उसन ऊकोर्डिन चलना स्थिखो अज वो भूट इंकÓ अरॉ और मेरे रूम में जो ये अंधिरा-ंधिरा है, actually मैंने अपनी व्लॉगिंग स्टार्ट करी है तो मेरे रूम में प्रोपर लाइटिंग नहीं है, मैं इसे भी इस प्रोप्लम को जल्दी सरह करवा लूँगी तो इसकी भी प्रोप्लम नहीं रहेगी तो आप मेरे एक दो वीडियो में इस तरीके का अंदेरा देख लीजिए बस पर मैं प्रॉपर लाइड लगवा लूँगी तो आपको यह वाली प्रॉब्लम केस नहीं करने पड़ेगी और अगर आप लोगों को मेरे वीडियो पसंदा रहे हैं तो आप लीजिने लाइक कीज किजिएगा और कमेंट हो तो कमेंट कीजिएगा अगर मुझे अपने वीडियो में कोई भी इंप्रॉव्मेंट करना है तो मैं वह जरूर करूंगी और आप लोग चाहते हो कि मैं अपना मॉर्निंग रूटीन या नाइट का रूटीन जो आप लोगों के साथ शेयर करूं तो मैं वह जरूर करूंगी मुझे बहुत कोशी होगी करने में शेयर और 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 बस इतना ही था मेरा इवरिंग का रूटीन तो फिर उसके बाद अब बस मैं थोड़ी देर भार बैठ हूंगी हर्षित को देखती रहूंगी और शाम के साढ़े साथ कितने वज़े ह शाम के साढ़े साथ बज़ने वाले फिर उसके बाद में बस मैं डिनर के तयारी करूंगी और बस यही मेरा इवनिंग का रूटीन होता है आई होप आपको पसंद आया होगा तो मिलती हूं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बाबाए झालस मिलती होप पसंद आया होगा जंब है यही जफी में तक में उलएग